हलो फ्रेंज आप लोग कैसे हैं मैं हूँ नैंसी मेरे रेसिपी में आपका श्वागत है आज हैं बहुत टेस्टी दलिया बनाएंगे आप इस तरह से दलिया बनाएंगे तो सब लोग मांग मांग के खाएंगे इतना टेस्टी दलिया बनेगी इस तरह से दलिया बनाके आप ट्राई करें और मेरे रेसीपी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें आप इस तरह से दलिया बनाएंगे बच्चे भी बहुत प्यार से खाते हैं इस तरह का दलिया आप बना के ट्राइ करें बनाना स्टार्ट करते हैं बनाने के लिए आम गेहूं का दलिया एक कफ ले लिए हैं दलिया अच्छे से साफ करके लिए क्योंकि इसमें बर्शात का मौशम है तो आप दलिया अच्छे से साफ करके लिए इसको स्टोर करना है तो घी में भून के अच्छे से रख सकते हैं किसी डिबे में यहां कोकर में एक चम्मज घी ले लिए है दलिया को अच्छे से भुनने के लिए एक चम्मज घी ले लिए है अब इसमें दलिया डाल देंगे घी गरम हो गया है अब दलिया डाल के अच्छे से भुनेंगे दो तीन मिनट तक भुन लेंगे दलिया को इस तरह से आप घी में बनाएंगे दल्या बहुत टेस्टी लगता है भूनके कंप्लीट हो गया है दल्या का कलर चेंज हो गया भूनके लाइट ब्राउन हो गया इसमें पानी ले लेंगे जिस कप से हम दल्या डालें उसी कप से पानी डाल देंगे एक कप और थोड़ा सा और डाल देंगे बहुत ज जब तक यह हो रात तब हम सब्जी काट लेंगे आपको जो सब्जी पसंदे ले लें नए हम ट्रमाटर हरी मिर्च फजक और मोझ, एक शब्जी लिये हैं तब तक यह हो गया है दलियाँ एक सीटी लग गई अब चप्द KAL चक कर लेंगे अब दलिया चला के अच्छे से एक बार देखेंगे चक करेंगे दलिया पक गई है दलिया बिल्कुल अच्छे से पक गई इसमें गरम पानी डाल देंगे दलिया बहुत ज़्यादा ना सूखा बनाएंगे ना बहुत ज़्यादा गीला बनाएंगे अब इसमें पाने डाल दें ऑब इसमें पानी पाने बिलकुल है इसे जएधा नहीं डालेंगे औहें ऐसमें हम घी डाल देंगे यकी जमा है तो अब गीमेल गरम हो अब इसमें हम एक छोटा चमत जीरा डालेंगे जीरा थोड़ा अच्छा से चला लेंगे जीरा हो जाए तो इसमें हरी मिर्च डाल देंगे हरी मिर्च डाल देंगे हरी मिर्च अच्छे से पक जाए इस तरह से आप दल्या घी में बनाएंगे बहुत टेस्टी दल्या बनेगा इसमें प्याज डाल के प्याज को तब तक गुनेंगे जब तक प्याज का कलर अच्छे से चेंज ना हो जाए अब इसमें बीन्स डाल दें बीन्स डाल के भी अच्छे से भूल लेंगे अब इसमें जो हरी सब्जी लिए थे वो डाल देंगे आप जो सब्जी स्खाना चाहते इसमें डाल के बना सकते हैं बहुत हेल्दी दल्या बनता आप टमाटर डाल देंगे इस तरह से आप नमकीन दल्या बनाएंगे बहुत अच्छा दल्या बन की तियार होगा अब इसमें एक छोटा चमच लाल मिच पाउडर डाल देंगे एक छोटा चमच टी स्पून से अलदी पाउडर डाल देंगे अच्छे से मिक्स करेंगे एक बार अब दो से तीन मिनट के लिए ढग देंगे पकने के लिए दो से तीन मिनट हो गया आप चेक करेंगे सबजी थोड़ा सा चला कि इसमें नमक डाल देंगे भी दलिया में भी नमक डाल देंगे ना दलिया में नमक पड़ा ना सबजी में पड़ा है तो स्वादल सा नमक डालेंगे कि दोनों का मैनेजमेंट अच्छे से आ जाए अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करके अब एक बार ढ़क देंगे अच्छे से एक मिनिट के लिए दो मिनिट के लिए ढ़क देंगे अब फिर से चेक करेंगे सब्जी सारी पक गई है सब्जी अच्छे से पका लेंगे बस इसमें अब दलिया डाल देंगे दलिया डाल के चला लेंगे अच्छे से दलिया को अच्छे से चलाएंगे चला अप लेंगे एक बार ढख देंगे जिससे सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखेंगे एक से दो मिनट के लिए ढख देंगे अच्छे से एक से दो मिनट हो गया आप दल्या चेक करेंगे दल्या बिल्कुल अच्छे से बन गया कंप्लीट हो गया खाने के लिए मेरी रेशीपी आपको थोड़ा भी अच्छा रगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे इस तरह से आप दल्या ब पहोट पसन से